My dear friends, एक बहुत कॉमन क्वेरी आप लोगों का है और ये क्वेरी है क्या IBPS PO और फिर क्लर्क जो अभी आपका रिजल्ट आना है इसमें वैकेंसी इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। बहुत बार आप लोगों का ये कमेंट आ चुका है। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि ये प्रिडिक्शन तो किया नहीं जा सकता कि वैकेंसी आपका डिक्रीज होगा या इंक्रीज होगा, लेकिन पिछले दो सालों में अगर हमने देखा है तो ये हर हमेशा ऐसा हुआ है कि वैकेंसी इंक्रीज ही हुआ है। जो पहले वैकेंसी नोटिफिकेशन में रहता है, बाद में रिपोर्ट जब बैंक करती है तो आपका वैकेंसी इंक्रीज मिलता है, राइट। और जब फाइनल आपका रिजल्ट आता है उसमें देखा जाता है कि हर एक स्टेट का अपना कुछ वैकेंसी इंक्रीज ही किया गया है। इसीलिए ये सोचना या फिर कहना बिल्कुल गलत होगा कि इसमें वैकेंसी डिक्रीज हो गया है, या फिर आप लोग अगर कोई भी र्यूमर्स देख रहे हैं तो डेफिनेटली उसमें बताया जाता है कि ये वैकेंसीज इस स्टेट के द्वारा या फिर इस बैंक के द्वारा इतना बढ़ाया गया है। तो अनटिल अनलेस ये फाइनल रिजल्ट ना आ जाए तो आप इस पे भरोसा नहीं करते हैं। तो पेशेंस रखिए, डेफिनेटली ये वैकेंसीज हर हमेशा इंक्रीज होता है जब फाइनल रिजल्ट आता है तो, और रिजल्ट आपके लॉकडाउन के कुछ दिनों के बाद आ ही जाएगा, क्योंकि कल मैंने बताया है कि क्या इसमें होता है रीजन, किस तरीके से प्रोसीजर होता है आपका। रिजल्ट बस आ जाना दैट्स वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि उसके बाद डॉक्यूमेंटेशंस का, ज्वाइनिंग का बहुत कुछ प्रोसेस होता है, जो कि अप्रॉक्स एक महीने का ये प्रोसेस होता है, राइट। तो अचानक से ये सब कुछ हो नहीं सकता, लेकिन जहां तक वैकेंसी इंक्रीज होने की बात है तो हर हमेशा जो वैकेंसी है पिछले दो सालों में देखा गया वो इंक्रीज हुआ है, तो इस बार भी यही उम्मीद रखा गया है। लेकिन ये तब कहा जा सकता है जब आपका रिजल्ट आ जाए और जब ये सच्चाई आपको देखने को मिल जाए। तो हालांकि ये एक तरीके से देखा गया है और उम्मीद इस बार भी होगा, क्योंकि आपने देखा था जनवरी फेब में भी ये चीज आ, हर एक बैंकों का रिपोर्ट था कि इंक्रीज ही होगा, उन्होंने अपना ज्यादा दिखाया है इन वैकेंसीज, तो डेफिनेटली इस बार भी आपका वैकेंसी इंक्रीज होगा। तो बिल्कुल उम्मीद रखिए और think positive, be positive and God bless you all.